नमस्कार SPN 9 News आप देख रहे हैं उसके बाद से ही ब्रजबूशन चर्चाओं का कींद्र बनी हुए है और उन्हीं को लेकर बीजेपी कैसरगंज सीट पर असमंजस के स्तिथी में नजर आ रही है पतादे कि ब्रजबूशन का कैसरगंज संसदेशेत में अच्छा खासा सियासी जनाधार माना चाता है जिसके चलते बीजेपी अभी भी उनका टिकेट काटने में नाकाम रही है वही बीजेपी अगर उन्हीं टिकेट दे भी देती है तो उनके खिलाफ महिला पहलवानों की जो आरोप लगाए गए है उनके चलते लोगों में ब्रजबूशन के खिलाफ काफी विरोध है जिसक खाम्यादा बीजीपी को भूगत ना पढ़ सकता है इसी को लेकर माना जा रहा है कि भारते जनता पाटी अब बीच मजधार में नजर आ रही है ब्रजभूशन की चलते हैं बीच बीते बुद्वार को बड़ी खाबर यह आई कि ब्रजभूशन शर्ण सिंग ने कैसर गंज से नामांकन भरने के लिए परची अपनी खर मंगवाए यानि कि ब्रजभूशन को लेकर अब कयास बढ़ गए हैं कि वो निर्दलियों उमीद्वार के तौर पर चुनावे म मैदान में उतर सकते हैं अगर बीजीपी उन्हीं टिकेट नहीं देती दरसल बुद्वार शाम ही ये बड़ी खाबर सामनी आए कि ब्रजभूशन ने कैसर गंज में नामांकन दाखिल करने के लिए परची अमंगवा लिए हैं अब यह देखना होगा कि बीजेपी उन्हें टिकेट देती है या नहीं और अगर नहीं बीजेपी टिकेट देगी तो ब्रजभूशन के चुनावी मैदान में अंदर दली उतरती नजर आएंगे क्योंकि ब्रजभूशन श्रिंग उन नेताओं में से एक है जो पार्ट याला कमान के किसी भी फैसले को चुप चाप खानी के लिए माने जाते हैं ऐसे में बीजेपी अगर उनका टिकेट मार कारती है तो निश्री तोर पर बुन देद्यो मिलवार के तौर पर चुनावी मैदान में उतर सकते हैं फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए देखत ग问 वीडियो में बीजेए के देखता हैं प्रयक्यों के लिए येखता हैं जाते हैं